Hi, this is Arti Mumbarkar and welcome to my YouTube channel. दोस्तों, काफ़ी सारे लोगों ने मुझसे पूछा कि आरती, तूने इतने सारे किताबों के बारे में तो बता दिया, पर एक्टिंग रिलेटेड कौन सी किताबें पढ़नी पड़ती है? जी हाँ, अगर आप एक बेहतरीन एक्टर बनना चाहते हैं तो आपको काफ़ी सारे एक्टिंग रिलेटेड भी किताबें पढ़नी पड़ती हैं। अब वो कौन सी है, ज़रा गौर से देखिएगा आगे आगे। हुँ? हमारे भारत में एक्टिंग की शुरुआत डांस के माध्यम से हुई थी। सबसे पहली किताब लिखी गई थी Natya Shastra बाय Bharat Muni. इस किताब के फ्रंट पेज पे नटराज की तस्वीर है, यानी कि लॉर्ड शिवा। तो मंत्र अपने आप ही मुंह से निकल आता है। आंगिकं भुवनं यस्य वाचिकं सर्ववाङ्मयम् आहार्यं चंद्रतारादि त्वं नुमो सात्विकं शिवम्। अर्थात समस्त विश्व जिनका अंग है, समस्त विश्व की वाणी जिनकी वाचा है, चंद्र तारे आदि जिनके आभूषण हैं, ऐसे सात्विक शिव को मेरा कोटि कोटि प्रणाम। Natya Shastra इस किताब में सिक्स्थ और सेवन चैप्टर रस और भाव को दर्शाता है। ये किताब एनएसडी यानी कि नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा और काफ़ी सारे एक्टिंग स्कूल्स में पढ़ाई जाती है। इसके अलावा एमए लिटरेचर में भी ये किताब सिलेबस में दिखाई गई है। सो, अगर आपको एक्टिंग रिलेटेड चीज़ों के बारे में जानना है और ख़ास करके एक्सप्रेशंस के बारे में, तो डेफिनेटली ये किताब ज़रूर पढ़िएगा। कम से कम सिक्स्थ और सेवन चैप्टर तो ज़रूर। हाँ, तो ये रही इंडियन ऑथर की किताब। अब काफ़ी सारे फॉरेन ऑथर्स ने भी काफ़ी सारी एक्टिंग रिलेटेड किताबें लिखी हुई हैं, तो ज़रा हम उन ऑथर्स के बारे में, उन किताबों के बारे में जानते हैं अगले सेक्शन में।
There are two types of theatre, Eastern theatre and Western theatre. Eastern theatre is more focused upon visuals and senses, whereas Western theatre focuses upon comedy and tragedy. The Western theatre has its origin into ancient Greek theatre. Now, there is a famous author, Constantin Stanislavski, whose books are very famous in Western theatre culture. Now, who is he and why should we read his books? Constantin Stanislavski was a Russian actor, director and co-founder of Moscow Art Theatre. He is famous for his acting theory known as method acting. Method acting is a range of theatrical and practical techniques and rehearsals performed by numerous different theatre practitioners. The Stanislavski systematic approach talks about concentration, imagination, vision, analysis, emotional memory, and observation. He has written three different books. What are they? An Actor Prepares, Building a Character, Creating a Role. An Actor Prepares talks about an actor's imagination into acting. Creating a role is a culmination of the mastering trilogy on the art of acting. Whereas building a character talks about how the actor's body and voice should be used at the fullest for greatest performances. So these are few of the acting books written by the Russian author Stanislavski. Now let's look into few other books into the next section.
एक्टिंग रिलेटेड कौन सी और किताबें पढ़नी चाहिए तो वो है नॉवेल्स और स्टोरी टेलिंग। आप किसी भी भाषा में ये किताबें पढ़ सकते हैं। मैं हिंदी किताबों के बारे में जिक्र करूंगी यहाँ पे। Tuglaq, ये किताब Girish Karnad ने लिखी हुई है और उर्दू डिक्शन के लिए काफ़ी बेहतरीन है। इस किताब के ऊपर मूवी भी बनी हुई है। फिर आती है मोहन राकेश की कहानियाँ, Vijay Tendulkar ने लिखी हुई काफ़ी सारी किताबें, प्रेमचंद की कहानियाँ और हाँ, Baaki Itihas Badal Sircar ने लिखी हुई किताब। इसके ऊपर काफ़ी सारे प्लेस हो चुके हैं। तो आप जब भी कोई किताब पढ़ते हैं तो उसके साथ ही उसके रिलेटेड मूवीज़ या ड्रामा ज़रूर देखिएगा। तो एज एन एक्टर आपको सिर्फ किताबों के अलावा मूवीज़ और प्लेस के ज़रिए भी वो कैरेक्टर कैसे प्ले करना है इसके बारे में भी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो ये रही एक्टिंग रिलेटेड कुछ किताबों के बारे में डिटेल्स। अगर आप एक बहुत ही अच्छे एक्टर बनना चाहते हैं तो आप इन किताबों को ज़रूर पढ़िएगा। और कैसा रहा मेरा ये वीडियो ये मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आए तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगले हफ्ते फिर मिलते हैं फिर काफ़ी सारी नई किताबों के साथ। तब तक के लिए अलविदा।